साथियों, करनाटका में ट्रेडिशन भी है और टेकनोलोजी भी है, यहां स्टार्ट अप और संस्कृती एक साथ ससक्त होती है, यहां भारत की पुरातन और नूतन पैचान एक साथ सम्रुद्ध होती है, यह डबल इंजिन से होने वाले विकास का अदभुत मोडल है, भाजपा ने हमेशा जन सेवा को राष्ट्र सेवा माना है, जन्ता को जनार्दन का रूप माना है, आज जब बेड़गा भी आया हूँ, तो आपके बीच इसी भाव के साथ आया हूँ, दस मई को आपको करना टका को देश का नमबर वन राज्य बनाने के लिए वोट करना है, दस मई को आपको करना टका में डबल इंजीन सरकार की वापसी के लिए वोट करना है, और साथ्यों मैं करना टका के एक सेवक के रूप में करना टका के लिए बहुत कुछ करना चाहता हूँ, आप मेरा साथ दोगे न, आप मुझे आशिरवाद दोगे न, मेरे लिए करना टका बहुत महत्वपुर राज्य है, और इसलिए मुझे आपके आशिरवाद चाहिए, मिलेंगे न, भरपुर आशिरवाद मिलेंगे, माताओं बैनों के आशिरवाद मिलेंगे, नव जमानों के आशिरवाद मिलेंगे, किसानों के आशिरवाद मिलेंगे, साथ क्यों भाजपा ने करना टका के विकास के लिए नई उर्जा और पुराने अनुभवों के मेल से एक मजबूत टीम तयार की है यह टीम आने वाले आज़ादी के अमरितकाल में करना टका के विकास के हमारे रोड में पर काम करेगी अमरितकाल के संकल्पों को ससक्त करने के लिए इस टीम को आपके आशिर्वाद चाहिए आपके आशिर्वाद मिलेंगे ना बरपूर आशिर्वाद मिलेंगे ना पहले से जादा आशिर्वाद मिलेंगे ना यह आपका उत्सा उमंग बता रहा है इबारिया इबारिया निर्धारा बहुमत्दा बीजेपी सरकारा इस संकल्प को हमें मजबूती देनी है साथ क्यों आपने देखा है कि बाजपा से पहले जोड तोड से बनी सरकारों का पूरा जोड सरकार बचाये रखने पर ही रहता था अस्थिर सरकारों के उस कालखंड से करनाटका का बहुत नुक्सान हुआ है यह मैं अपने पीड़ा आपको बता रहा हूँ जी मैंना दर्द बता रहा हूँ करनाटक जैसा सम्रुद्ध महान प्रंपरवाला राज्य राजनीतिक अस्थिरता के कारण खरीद बेच की राजनीतिके कारण यहां के नौजवानों के सपने चूर चूर हो गए और इसलिए करनाटका को सबसे पहली जरूरत है वो एक स्थीर राजनीतिक दल एक मजबूत बहुमत वाली सरकार पूर्ण बहुमत वाली सरकार करनाटका को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए भाजपा ही एक स्थीर और मजबूत सरकार दे सकती है